हेलो फ्रेंड्स, Shudh Tasty Bhojan में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Afghani Pneer, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे हमने restaurant स्टाइल में बनाया है, तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर से करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को साथ में दबा दें, जिससे कि आपको आगे के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर पनीर ले लिया है और देखिए फ्रेंड्स, पनीर को हमें बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करना है। इस चीज़ का ध्यान रखें, बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करेंगे और पनीर बिल्कुल फ्रेश लेना है। और ये मैंने घर पर बनाया हुआ पनीर लिया है, ये ढाई सौ ग्राम के करीब पनीर है। और इसे हम एक बर्तन में डालेंगे और उसके बाद डालेंगे हम इसमें एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधी चम्मच डालेंगे हम यहाँ पर नमक, जो कि नमक हम यूज़ करते हैं। और एक चम्मच के करीब डालेंगे हम लहसुन और अदरक का कुटा हुआ पेस्ट, या फिर आप इसका बारीक पेस्ट भी बना सकते हैं। और इसके बाद हमने डाला है यहाँ पे धनिया पत्ती, साथ में डाल रहे हैं हम यहाँ पे दो चम्मच तेल। तो हमने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है फ्रेंड्स। और उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से इसको कोट करेंगे। ध्यान रहे कि पनीर टूटे ना। और देखिए इस तरीके से अगर आप हाथ से करना चाहते हैं तो इस तरीके से हाथ से कर सकते हैं, लेकिन अच्छे से कोट हो जाए। और फिर उसे मैरिनेशन के लिए हम छोड़ेंगे तो दस मिनट के लिए हम इसी तरीके से इसको छोड़ देते हैं। और उसके बाद हम gravy के लिए दो प्याज लेंगे। यहाँ पर हमने दो प्याज ले लिया है मीडियम साइज़ का, दो से तीन हरी मिर्चें लेंगे और यहाँ पे आठ से दस हमने ले लिए लहसुन की कलियाँ और एक छोटा अदरक का टुकड़ा लिया है। और यहाँ पर हमने खरबूजे के बीज लिए हैं, चार बादाम ले लिए और चार ही काजू लिए हैं। काजू और बादाम आप थोड़ा ज़्यादा ले सकते हैं। और देखिए प्याज को भी हमने यहाँ पर कट कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा डालेंगे एक बर्तन में तेल और उसके बाद डाल देंगे एक चम्मच जीरा। जीरे को भुनने देंगे और जब जीरा भुन जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम प्याज। प्याज को हमने रफली चॉप किया है और हम डालेंगे लहसुन की कलियाँ। और लहसुन की कलियाँ डालने के बाद हम इसे अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। तो हमें यहाँ पर एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे भून लेना है। और देखिए प्याज का कलर जो है वो ट्रांसपेरेंट हो गया है। इसके बाद हम अदरक, हरी मिर्च और यहाँ पर जो हमने ड्राई फ्रूट लिए थे वो भी डाल देते हैं। और फिर उसके बाद हम फिर से इन्हें चलाते हुए भूनेंगे एक मिनट के लिए। और एक मिनट भूनने के बाद देखिए आप इस तरीके से कुछ ये हो गए हैं, आप देख सकते हैं। और उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर पानी। तो पानी हमें डाल लेना है यहाँ पर एक गिलास के करीब मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। उसके बाद हम इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे। तो बहुत ज़्यादा पानी का हमें यहाँ पर यूज़ नहीं करना है। थोड़ा सा नमक डाल दिया है और ढककर हम इसे पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो फ्रेंड्स देखिए सात मिनट लगभग हो गए हैं यहाँ पर और बढ़िया से ये हो गया हमारे अच्छे से कुक। तो क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और बंद करने के बाद इसे ठंडा होने देंगे।
ठंडा होने के बाद हम इसे पीसेंगे। उसके बाद हमने एक पैन ले लिया है और पैन में डाल दिया हमने थोड़ा सा ऑयल। ऑयल को हम अच्छे से फैला लेते हैं और फिर उसके बाद डालेंगे इसमें ये पनीर के पीसेस जो हमने मैरिनेट किए थे। पनीर के पीस को इस तरीके से हम रख देंगे और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो क्या करना है, गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई करना है, फिर उसके बाद हमें इसे पलटना है। तो देखिए अच्छे से ये एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इसी तरीके से हमें इनको रखना है और गैस का फ्लेम टू हाई रखना है ताकि जो पनीर है वो ज़्यादा टाइट ना हो पाए और उसमें अच्छा सा कलर आ जाए। देखिए ये अगर हम इसे लो टू मीडियम पर रखेंगे तो क्या होगा, पनीर टाइट हो जाएगा। और देखिए दोनों ही तरफ से अच्छा सा इसमें कलर आ गया है। बस इतना ही इसको हमें फ्राई करना है। तो देखिए पनीर बिल्कुल तैयार है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। इससे ज़्यादा हम इसको फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो ये जल सकता है। इसके बाद जो हमने gravy के लिए मसाला बनाया था उसको हम ग्राइंड करेंगे। ये भी अच्छे से ठंडा हो गया है, तो इसे एक मिक्सी के जार में डालेंगे और अभी के लिए यहाँ पर पानी नहीं डालेंगे। ये जो पानी आपको दिख रहा है इसे हम अभी बाद में डालेंगे। तो यहाँ पर सारी चीज़ें हम डाल देते हैं। उसके बाद डालेंगे हम यहाँ पर धनिया पत्ती, फ्रेश धनिया लेना है, थोड़ा सा ही लेंगे और थोड़ा सा हम ले लेंगे यहाँ पर पुदीने के पत्ते। और फिर उसके बाद डालेंगे हम इसमें दो चम्मच भर के दही। दही खट्टा नहीं होनी चाहिए। और इसमें डाल रहे हैं हम मलाई, तो दो से तीन चम्मच हम यहाँ पर मलाई डाल रहे हैं जो घर की दूध की मलाई होती है, और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए हमने इसको ग्राइंड कर लिया है। इसके बाद हम ये बचा हुआ पानी डालेंगे। और ये फ्रेंड्स हमने बाद में क्यों डाला है, अगर हम पहले डाल दें तो सारी चीज़ें अच्छे से महीन नहीं हो पाती, अच्छे से पिसती नहीं। और ये देखिए बढ़िया से पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। इसके बाद हम फिर से वही पैन ले लेंगे, उस पैन में हम थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे और जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे हम तेज़पत्ता। दो हमने छोटे टुकड़े ले लिए हैं दालचीनी के, तीन चार हमने ले लिए काली मिर्च और तीन चार लिए हमने लौंग और दो ले लिए हमने हरी इलायची। तो इस तरीके से हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं और खड़े मसाले को भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे पेस्ट। जो हमने पेस्ट तैयार किया है उसके बाद उसे लगातार चलाते रहेंगे और चलाते हुए हमें इसे पकाना है। तो जब तक हम इसे चलाएंगे जब तक कि इसमें एक बॉईल नहीं आ जाता है। तो देखिए यहाँ पर बॉईल आ गया है gravy में। तो अब क्या करेंगे, इसको चलाना बंद कर देंगे और इसको हम ढककर पकाएंगे। तो हम इसे कवर करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। और ये देखिए तीन मिनट हो गए हैं इसे पकते पकते और एक बार इसे चला देते हैं। देखिए इस तरीके से एक बार अच्छे से gravy को चला देते हैं और उसके बाद डालेंगे हम इसमें कुछ मसाले। तो एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे हम यहाँ पर धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्ची पाउडर। बहुत ज़्यादा लाल मिर्ची का यूज़ यहाँ पर नहीं करना है। इसके बाद एक से डेढ़ चम्मच डाला हमने किचन किंग मसाला। इसकी जगह पे आप कोई भी पनीर मसाला डाल सकते हैं। और एक चम्मच डाल दिया हमने चाट मसाला, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा।
सभी चीज़ों का अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने नमक का यूज़ नहीं किया है क्योंकि हम पहले नमक का यूज़ कर चुके हैं।
इसके बाद फिर से हम इसे ढककर पकाएंगे। तो यहाँ पर हमने फिर से दो से तीन मिनट के लिए इसे पकाया और देखिए ऑयल अच्छे से यहाँ पर
इसमें से आप देख रहे हैं कि रिलीज़ कर दिया है ग्रेवी ने। तो जब तक ऑयल रिलीज़ नहीं कर देता है तब तक हमें इसको इसी तरीके से पकाना है। तो देखिए बढ़िया से ऑयल रिलीज़ हो गया है ग्रेवी से। अब इसमें क्या करेंगे, हम डाल देंगे पनीर के पीसेस। और देखिए इस तरीके से डालेंगे तो ग्रेवी हमारी पहले से ही तैयार थी, हमने इसको पहले से ही बॉईल कर लिया है, तो बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। और ये देखिए बस जब तक इसमें ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है तब तक हमें पकानी होती है। और ऊपर से डाल देंगे हम इसमें कसूरी मेथी और लगभग हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। लेकिन अभी हम इसे दो मिनट के लिए और ढक देते हैं क्योंकि हमने इसमें पनीर डाला है और दो मिनट के लिए ढककर पका लेते हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर। और देखिए यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं इसे पकते पकते। और ये देखिए क्या बढ़िया सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। बिल्कुल बढ़िया से इसमें आप देख सकते हैं इसका जो कलर और टेक्सचर है कितना बढ़िया आया है। बिल्कुल restaurant स्टाइल हमारी Afghani Pneer बनकर तैयार है। तो इसे कर लेते हैं हम सर्व। गैस को हमने बंद कर दिया है और ये देखिए इस तरीके से हम इसको सर्व कर लेंगे। और अगर आप पनीर खाने के शौकीन हैं तो इस सब्ज़ी को बनाना तो ज़रूर से बनता है क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं की है तो आप आज ही इसे बनाइए और खाइए और आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसी लगी। और साथ में हमने यहाँ पे धनिया पत्ती और थोड़ा सा पनीर डाल दिया है रेस्टोरेंट लुक देने के लिए। और ये देखिए क्या बढ़िया हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर से करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Bye everyone.